इस Question में दिया गया है कि ट्रेन A और B एक ही समय में शुरू होती है। ट्रेन A स्टेशन X से Y तक 55 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करती है और ट्रेन B है वो स्टेशन Y से स्टेशन X तक की यात्रा 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से करती है। वे एक घंटे और 36 मिनट के बाद एक दूसरे को पार करती हैं। स्टेशन X और Y के बीच की दूरी क्या है? भाई ये मैं मान लेता हूँ, एक यहाँ पर स्टेशन X है और यहाँ पर स्टेशन क्या है, Y है। एक ट्रेन A है वो इस दिशा में चल रही है X से Y, दूसरी ट्रेन B है वो क्या कर रही है, Y से X चल रही है। ये दोनों एक घंटा और 36 मिनट के बाद कहीं पर मिल रही है, मान लेते हैं यहाँ पर मिल रही है दोनों ट्रेनें, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि पहले ये भी चल रही है, ये और ये दोनों एक साथ चल रही है, ये चल रही है एक घंटा छत्तीस मिनट के लिए तो ये इतनी दूरी तय कर लेगी। ये भी चल रही है कितने देर के लिए, एक घंटा छत्तीस मिनट के लिए, ये कितनी दूरी तय कर लेगी, ये दूरी तय कर लेगी। तो ये अगर ये वाली दूरी, ये वाली दूरी प्लस ये वाली दूरी दोनों का अगर मैं जोड़ दूंगा तो एक्स और वाई की दोनों की दूरी आ जाएगी। अब देखो भाई, या तो आप क्या करो, ये जो पहली ट्रेन है वो 55 किलोमीटर पर आवर से जा रही है, 55 किलोमीटर पर आवर। distance क्या होती है, distance होती है speed into time, speed into time. तो स्पीड है 55 kilometre per hour into time कितना लग रहा है, टाइम लग रहा है एक घंटा छत्तीस मिनट। एक घंटा छत्तीस मिनट को कैसे लिख सकता हूं मैं, एक छत्तीस मिनट को घंटे में बदलूंगा तो कितना बदलेगा, भाई एक घंटे में साठ मिनट होती है, छत्तीस मिनट, ये क्या हो जाएगा एक सही तीन बटा पाँच, बारह से काट दोगे तो पाँच और तीन आठ बटा पाँच, ठीक है, इंटू आठ बटा पाँच। तो ये तो दूरी आ गई ए से एक्स की, प्लस बी भी चल रही है, बी कितना चल रही है छत्तीस अस्सी किलोमीटर पर आवर से, अस्सी किलोमीटर पर आवर से, ये भी कितने टाइम के लिए चल रही है, आठ से मतलब एक घंटा छत्तीस मिनट के लिए। तो इसको कैलकुलेट कर लो, ये बी एक्स की distance आ जाएगी, A X plus B X कितनी हो जाएगी टोटल, एक्स वाई distance हो जाएगी। अब या तो क्या करो, आठ बटा पाँच को कॉमन ले लो और ये अंदर कितना हो जाएगा अस्सी प्लस पचपन एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस, पाँच से काट दो, ये कितनी बार कटेगा सत्ताईस, और सत्ताईस इंटू आठ, सत्ताईस इंटू आठ दो सौ सोलह होता है, आपको याद होना चाहिए। या फिर आठ इंटू सात देखोगे, आठ इंटू बीस कर लो, एक सौ साठ प्लस छप्पन, एक सौ साठ प्लस छप्पन कितना होता है दो सौ सोलह, हमारा ऑप्शन हो जाएगा डी। दूसरा आप ये कर सकते हो, अलग अलग निकालने की जरूरत नहीं है, आपको पता चल रहा है कि दोनों, दोनों ट्रेनें एक घंटा छत्तीस मिनट के लिए चल रही है, एक दूसरे की ओर विपरीत दिशा में चल रही है, तो इनकी रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी अस्सी प्लस पचपन, और टोटल कितने दूरी देर के लिए चल रही है एक घंटा छत्तीस मिनट, मतलब आठ बटा पाँच टाइम के लिए, तो इतनी दूरी तय करेगी टोटल। तो ये भी वही इक्वेशन बन गई, सत्ताईस, भाई ये सत्ताईस बार कट जाएगा, सत्ताईस इंटू आठ कितना हो गया दो सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है।